यदि आपने भी अपने घर पर बैंगन के पौधे लगा रखे हैं, लेकिन आपके बैंगन के पौधे पर या तो फल फूल नहीं आता है या फिर आपके बैंगन के पौधे पर छोटे छोटे फल फूल आते हैं, वह काले पड़ करके झड़ जाते हैं, तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी केयर टिप्स एंड फर्टिलाइजरों के बारे में बताएंगे जिससे आपका भी बैंगन का पौधा फलों और फूलों से भर जाएगा और साथ ही साथ आपके बैंगन के पौधे से एक भी फल फूल नहीं झड़ेगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं सभी चीज़ों के बारे में, किस प्रकार से आपको कौन-कौन सी चीज़ों का इस्तेमाल करना है और साथ ही साथ आपको बैंगन के पौधे की किस प्रकार से देखभाल करना है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं सभी चीज़ों के बारे में। तो जैसा कि दोस्तों आप सामने देख पा रहे होंगे, हमारे इस बैंगन के पौधे पर काफ़ी ढेर सारे छोटे व बड़े फल लगे हुए हैं। तो दोस्तों इसी प्रकार से अगर आप भी अपने बैंगन के पौधे से फल लेना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को बिना स्किप के पूरा जरूर देखना। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं केयर के बारे में कि आपको बैंगन के पौधे की किस प्रकार से केयर करनी चाहिए। तो दोस्तों बैंगन के पौधे की आपको 10 से 15 दिन के बाद में गुड़ाई कर देना है। गुड़ाई करने के साथ साथ आपको वर्मी कंपोस्ट या फिर गोबर की खाद भी लगा देना है। आपको एक पौधे के लिए 50 ग्राम से 100 ग्राम की तकरीबन ही गोबर की खाद या फिर वर्मी कंपोस्ट डालना है। इसको डालने से होता क्या है कि जो पौधे की ग्रोथ होती है वह काफ़ी अच्छी तरीके से होती रहती है और साथ ही साथ अगर पौधे पर ग्रोथ होती है तो उस पर फल फूल आने के चांसेस भी हो जाते हैं। तो दोस्तों इसलिए पौधे में वर्मी कंपोस्ट या फिर गोबर की खाद भी लगाते रहना है और साथ ही साथ आपको पौधे की नमी बनाए रखनी है। अगर ज़्यादा ओवर वाटरिंग करते हैं तो पौधे पर फल झड़ने की समस्या हो जाती है, या तो पौधे पर फल झड़ने लगेगा या फिर पौधे पर जो छोटे-छोटे फूल आए हुए हैं वह झड़ने लगते हैं। इसलिए दोस्तों पौधे को सिर्फ आपको इतना पानी देना है जिससे पौधा जीवित बना रहे और एक भी फल फूल झड़ने ना पाए। तो जैसा कि आप सामने देख पा रहे होंगे, हमारे इस बैंगन के पौधे की जो ग्रोथ है वह काफ़ी ग्रीन में हेल्दी बनी हुई है और साथ ही साथ इसमें से नई नई ब्रांचेस भी निकलना शुरू हो रही हैं और जो ब्रांचेस की सहायता से साथ ही साथ जो ब्रांचेस नई निकली हुई हैं उन्हीं में से काफ़ी ढेर सारे छोटे-छोटे मेल और फीमेल फ्लावर भी निकलना शुरू हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी प्रकार से आपको बैंगन के पौधे की केयर का विशेष ध्यान रखना है, जब भी जाकर के आप अपने बैंगन के पौधे से ज़्यादा से ज़्यादा फल फूल प्राप्त कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं खाद और फर्टिलाइजर के बारे में। आपको बैंगन के पौधे में किस प्रकार से कौन सा खाद और कौन सा फर्टिलाइजर यूज करना है। तो जैसा कि दोस्तों आप सामने देख सकते हैं, हम आ चुके हैं बैंगन के पौधे की रूट्सों की ओर। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम इस बैंगन के पौधे की गुड़ाई कर लेते हैं। तो दोस्तों गुड़ाई जितनी गहरी करनी है जिससे पौधे की रूट्स कटने ना पाएँ। अगर दोस्तों पौधे की रूट्स कट जाते हैं तो आप लोग भी जानते हैं कि पौधा भी सूख सकता है।
तो दोस्तों गुड़ाई करने के साथ साथ जो मिट्टी है यानी कि इसके डीम बने हुए हैं उन्हें भी हाथ की सहायता से तोड़ लेना। तो चलिए जल्दी से हम इस बैंगन के पौधे की गुड़ाई कर लेते हैं, उसके बाद में हम आपको बताएंगे आपको कौन-कौन से खाद और फर्टिलाइजर लेने हैं और कितना लेना है और किस प्रकार से यूज करना है। तो दोस्तों हमने यहाँ पर जो गुड़ाई है वो पूरी तरीके से करके रेडी कर ली है। तो दोस्तों आप जो मेरे हाथ में देख पा रहे हैं यह वही चीज़ है जिससे आपका भी बैंगन का पौधा इसी प्रकार से फलों और फूलों से भर जाएगा। तो दोस्तों ये है यूरिया। यूरिया में काफ़ी ढेर सारे ऐसे माइक्रोन्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं जिससे पौधे पर फल फूल आने लगते हैं और साथ ही साथ पौधे के जो फल हैं उनका साइज बढ़ने लगता है। तो दोस्तों हमने यहाँ पर यूरिया को 15 ग्राम के तकरीबन लिया हुआ था और साथ ही साथ पौधे में डाल करके तैयार कर दिया है। और दूसरी चीज़ ले रखी है वह भी हम आपको बता देते हैं वह कौन सी चीज़ है। तो दोस्तों ये है एन पी के बारह बत्तीस सोलह। एन पी के बारह बत्तीस सोलह को हमने यहाँ पर 10 ग्राम के तकरीबन लिया हुआ है और हमने यहाँ पर एन पी के बारह बत्तीस सोलह को भी इस बैंगन के पौधे में चारों तरफ डाल करके तैयार कर लिया है। तो दोस्तों इन दोनों चीज़ों को डालने के बाद में हाथ की सहायता से या फिर किसी टूल की सहायता से सॉइल में अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। तो दोस्तों हम यहाँ पर हाथ की सहायता से अच्छी तरीके से इस सॉइल में इन दोनों चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। उसके बाद में हम आपको बताएंगे आपको कौन सी और चीज़ लेनी है। तो जैसा कि दोस्तों आप सामने देख सकते हैं हमने यहाँ पर इसे हाथ की सहायता से अच्छी तरीके से मिक्स करके रेडी कर लिया है। और आप जो मेरे हाथ में देख पा रहे हैं ये है गुअर की खाद। इसे हमने यहाँ पर 50 ग्राम के तकरीबन ले रखा है और चारों तरफ इस बैंगन के पौधे में डाल करके तैयार कर दिया है। यानी कि दोस्तों हमने जो तीनों चीज़ें ले रखी थी इस बैंगन के पौधे में तीनों चीज़ों को काफ़ी अच्छी तरीके से ऐड करके तैयार कर दिया है। तो दोस्तों हम इस खाद को भी हाथ की सहायता से, जैसे हमने जो एन पी के और जो कि हमने यूरिया को अच्छी तरीके से हाथ की सहायता से मिक्स किया था, उसी प्रकार से हम इसमें इस खाद को भी मिक्स करके रेडी कर दिया है। और इसमें हम पानी भी डाल देते हैं। तो जैसा कि दोस्तों आप सामने देख पा रहे होंगे हमने यहाँ पर इस बैंगन के पौधे में पानी भी डाल करके तैयार कर दिया है। अगर दोस्तों आप इतना काम कर लेंगे तो आपका भी बैंगन का पौधा फलों और फूलों से भर जाएगा। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you.